Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग 2011 की जनगणना देखेंगे। भारत की संपूर्ण जनगणना पर यह टॉपिक है और इस वीडियो के अंदर हम लोग जैसे कि साक्षरता दर है क्या है, लिंगानुपात क्या है किस राज्य में, और राज्यों में कौन सबसे आगे है कौन पीछे है साक्षरता दर में, फिर उसके बाद है घनत्व के हिसाब से सबसे आगे कौन सा राज्य है, सबसे पीछे कौन है। तो इन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों पर यह एक विशेष वीडियो है आप सभी के लिए। तो परीक्षा से पहले आप एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि एक से दो क्वेश्चन हर एक एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, रिसेंटली जितने भी एग्जाम हैं उसमें ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इसी तरह के क्वेश्चंस हैं जो आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए और लास्ट तक देखिए ताकि एक भी क्वेश्चन आपके लिए छूट ना सके। आने बिहार में कई सारे एग्जाम्स आने वाले हैं, तो बिहार के लिए यहाँ पर इसमें एक स्पेशल कुछ चीज़ें भी ऐड की गई है, जिसकी वजह से आपको बिहार की जनगणना के बारे में जानना चाहिए, क्योंकि बिहार का अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपको इसके बारे में मालूम होना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस करके इसे एक्टिवेट कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जनगणना जनगणना जो सबसे पहली बार विश्व में जनगणना हुई थी ये कब हुई थी? सत्रह सौ उनचास ईस्वी में। सबसे पहली बार विश्व में जनगणना की शुरुआत Census जो हुआ था ये सत्रह सौ उनचास ईस्वी में हुआ। और भारत में पहली जनगणना कब हुई थी? अठारह सौ बहत्तर में। ध्यान रखना है कि भारत में पहली जनगणना जब पूछेगा तो अठारह सौ बहत्तर में किसके समय में? लॉर्ड मेयो के समय में। और इसके बाद अगर आपसे सवाल पूछता है कि भारत में नियमित जनगणना कब से शुरू हुई, तो नियमित जनगणना जो है वो अठारह सौ इक्यासी में, और लॉर्ड रिपन थे इस वक्त, तो लॉर्ड रिपन के समय में नियमित जनगणना जो कि अठारह सौ इक्यासी आपको याद रखना है। और अगर आपसे सवाल पूछा जाता है कि आज़ाद भारत की पहली जनगणना कब हुई थी, तो ये उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। आज़ाद भारत यानी स्वतंत्र भारत की जो पहली जनगणना थी 1951 में हुई थी। और यहीं पर एक इम्पॉर्टेंट सवाल अक्सर जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। अब हम लोग बढ़ते हैं अगली टॉपिक पर, जो कि जनसंख्या 2011 के कुछ आंकड़े हैं जिसको आपको याद रखना है। जनगणना 2011 में देश की जनगणना कितनी है? ठीक है, जनगणना जो है ये कौन सी जनगणना है? ठीक है, तो ये पंद्रहवीं जनगणना थी जो 2011 में हुई। अगर 2021 की बात करें, जो अब जनगणना होगी 2021 में अगले साल के, ये तो 2020 आने वाला है, इसके बाद अगले साल 2021 में जो ये जनगणना होगी, इस जनगणना में जो होगा वो उसका क्रम होगा सोलहवां। अभी था पंद्रहवीं, स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना है। वैसे 2011 जो है जनगणना जो हुई है ये पंद्रहवीं है। अगर स्वतंत्र भारत की बात करें तो ये सातवीं है। इसके बाद यहाँ पर जनगणना 2011 में कुल प्रश्न शामिल थे जो पूछे जाते हैं जनगणना में, अक्सर सवाल पूछे जाते हैं, उन सवालों का जवाब बताना होता है और उसके हिसाब से ही जनगणना तैयार होती है। उनतीस सवाल पूछे गए थे। देश की कुल जनसंख्या कितनी है? तो एक सौ इक्कीस पॉइंट जीरो एट करोड़, ये टोटल जनसंख्या है भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार।
विश्व की जनसंख्या का भारत में साढ़े सत्रह प्रतिशत जनसंख्या रहती है। आपसे सवाल पूछेगा कि भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, तो आंसर होगा सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत। इसके बाद क्वेश्चन है, भारत में पुरुषों की जनसंख्या कितनी है? तो पुरुषों की जनसंख्या है बासठ दशमलव तीन एक करोड़, जो कि fifty one point four seven percent होता है। आप चाहें तो नोट डाउन भी कर सकते हैं, वैसे आपको इसका PDF फाइल मिल जाएगा, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से इसका PDF फाइल आपको मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर है भारत में महिलाओं की कुल जनसंख्या क्या है, तो जो महिलाओं की जनसंख्या है ये अंठावन दशमलव सात चार करोड़ है और इसमें जो प्रतिशत है ये भारत की जनसंख्या का अड़तालीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत। ठीक है, इसको अगर आप जोड़ेंगे तो यहाँ पर आपको टोटल जो है ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, क्योंकि पुरुष की जनसंख्या इक्यावन दशमलव चार सात प्रतिशत और महिला की है अड़तालीस दशमलव पाँच सात पाँच तीन प्रतिशत। इसके बाद शिशु की जनसंख्या, जो बच्चे हैं उनकी जनगणना अलग से होती है, तो इसमें जो उसी मतलब उसमें काउंट अलग से उनको किया जाता है, पुरुष महिला में उनको काउंट नहीं किया जाता। जीरो से लेकर के छः आयु के, यानी जीरो से लेकर के छः वर्ष तक के जितने भी बच्चे हैं इनको जो है इनका अलग से आंकड़ा निकाला जाता है। तो सोलह दशमलव चार चार करोड़ ये बच्चे हैं, जो कि तेरह दशमलव छः प्रतिशत है। और दशकीय जनगणना वृद्धि की बात करें 2011 से लेकर दो हज़ार, दो हज़ार एक से लेकर 2011 तक कितनी हुई है, तो ये अट्ठारह दशमलव एक नौ करोड़ की वृद्धि हुई। अगर प्रतिशत में इसको बताएं तो सत्रह दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि हुई है। दशकीय जनगणना का मतलब होता है जो प्रत्येक 10 वर्ष पर जनगणना होती है, जैसे 2001 में हुई, उसके बाद 2011 में हुई, तो अंतर कितना हुआ 10 साल का। इस 10 साल में अगर पहले जनसंख्या 100 थी और बढ़ करके 10 साल के बाद 120 हो गई है, तो आप यहाँ पर कहेंगे कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, 20 प्रतिशत की। तो यही प्रतिशत वृद्धि, और ऐसी वृद्धि कितनी हुई 20, तो वही चीज़ है यहाँ पर, ये वृद्धि है और उसका प्रतिशत यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर है जनसंख्या घनत्व के बारे में। जनसंख्या घनत्व कितना है, तो भारत में जो जनसंख्या घनत्व है ये है तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी एक किलोमीटर लंबा एक किलोमीटर चौड़ा, इस एरिया में तीन सौ बयासी लोग रहते हैं। ठीक है, इसी को कहते हैं तीन, ये जो प्रति वर्ग किलोमीटर, जिसको किलोमीटर स्क्वायर भी कहेंगे। तो अगर आपसे सवाल पूछे कि भारत में जनसंख्या घनत्व क्या है 2011 की जनसंख्या के अनुसार, जनगणना के अनुसार, तो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और लिंगानुपात की बात करें तो लिंगानुपात होता है महिला और पुरुष के अनुपात के बारे में। तो महिला और पुरुष, यानी यहाँ पर बात होती है एक हज़ार पुरुष में कितनी महिला रहती हैं। ठीक है, तो ये भारत के अंदर जो है 943 महिला है 2011 की जनगणना के अनुसार, जो आपको याद रखना है कि 1000 पुरुषों पर 943 महिला है, ये लिंगानुपात आपको याद रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको याद रखना है साक्षरता दर। तो साक्षरता दर जो भारत की है वो यहाँ पर गलत है, आप इस आंकड़े को सुधारिए, यहाँ पर 73% न होकर के 74.04% होगा। आप इसको PDF में भी करेक्ट कर लीजिएगा, 74.04%। ठीक है, और इसके बाद है पुरुष साक्षरता यानी मेल साक्षरता दर जो यहाँ पर है ये भी गलत है, आप इसको सही कर लीजिएगा। यहाँ पर आंसर होगा इसका बयासी पॉइंट वन फोर, ठीक है, eighty two point one four percent है ये मेल का। और ये जो फीमेल है ये भी गलत है, जिसको आप करेक्ट करके करेक्ट करके आप लिखेंगे sixty five point four six percent. ये जो है ऑफिशियल डेटा है, पीआईबी के वेबसाइट पर भी मिल जाएगा जो कि गवर्नमेंट की वेबसाइट है, और बाकी Census इंडिया की वेबसाइट पर भी मिल जाएगा आपको जो कि इंडियन गवर्नमेंट की वेबसाइट है। ये सभी आंकड़े वहाँ से उठाए गए हैं, तो आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। कई साइट्स पर आपको ये डेटा मिलेगा जो कि बिल्कुल सही है और यही आपके एग्जाम में भी आपको देख करके टिक करना है, ठीक है। तो बाकी आंकड़ों के पीछे नहीं जाइएगा। जो यहाँ पर है मेल साक्षरता कितना है 82.14%, यहाँ पर फीमेल है 65.46%, जो कि लगभग 66% लोग बोलते हैं या साढ़े साढ़े पैंसठ परसेंट भी आप कह सकते हैं। चौहत्तर दशमलव जीरो चार है जो कि टोटल साक्षरता है भारत की। इसके बाद है सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य। जिस राज्य की सर्वाधिक जनसंख्या है वो है उत्तर प्रदेश। नंबर वन पर कौन है? उत्तर प्रदेश, ठीक है। इसके बाद जो है हम आगे देख लेंगे एक से लेकर के पाँच तक जो टॉप फाइव राज्य हैं वो भी हम देखेंगे कौन-कौन से हैं। यहाँ पर आपको याद रखना है सबसे ऊपर कौन है? उत्तर प्रदेश, जिसकी जनसंख्या है उन्नीस दशमलव नौ आठ करोड़। तो जिनका उत्तर प्रदेश का एग्जाम है उत्तर प्रदेश के बारे में ये चीज़ आप जरूर याद रखिएगा। और भी चीज़ें पढ़ लीजिएगा, वहाँ पर साक्षरता दर क्या है, वहाँ पर मेल फीमेल का रेशियो क्या है, लिंगानुपात। और इसके बाद यहाँ पर है न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य हो जाएगा सिक्किम, जिसकी जनसंख्या है छः दशमलव एक जीरो ये लाख, ठीक है, सिक्स पॉइंट वन लाख। तो ये जनसंख्या थी उत्तर प्रदेश और सिक्किम की। उत्तर प्रदेश नंबर वन पर ऊपर में, और जो सबसे आखिरी पायदान पर है वो सिक्किम है जनसंख्या के मामले में। अब यहाँ पर है सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित राज्य। तो जो केंद्र शासित प्रदेश है वो दिल्ली को आप कहेंगे कि जो सर्वाधिक जनसंख्या वाला है, क्योंकि ये नेशनल कैपिटल रीजन में आता है, एनसीआर इसको बोलते हैं। और लक्षद्वीप जो है वो सबसे न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश या राज्य आप कहिए। तो ये है लक्षद्वीप, जिसकी जनसंख्या यहाँ पर है चौंसठ दशमलव चार सात हज़ार, ठीक है। और यहाँ पर जो दिल्ली की है वन पॉइंट सिक्स सेवन करोड़। अब आगे देख लेते हैं, यहाँ पर है जनसंख्या की दृष्टि से चार सबसे बड़े राज्य कौन से हैं। तो देखिए जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर पर है महाराष्ट्र, तीसरे नंबर पर है बिहार और चौथे नंबर पर है पश्चिम बंगाल। तो याद रखिएगा बिहार का स्थान क्या है तीसरा, महाराष्ट्र का स्थान क्या है दूसरा, उत्तर प्रदेश का स्थान है पहला। तो जिनका उत्तर प्रदेश में एग्जाम है वो उत्तर प्रदेश को याद रखेंगे कि पहले नंबर पर है। महाराष्ट्र वाले अपना याद रखिएगा कि सेकंड नंबर पर महाराष्ट्र है, और बाकी बिहार वाले भी याद रखेंगे कि तीसरे नंबर पर बिहार है जनसंख्या में, और पश्चिम बंगाल वाले याद रखेंगे चौथे नंबर पर पश्चिम बंगाल है। लेकिन आप सबको ये भी याद रखना है कि पहले नंबर पर कौन है, दूसरे नंबर पर कौन, तीसरे पर कौन और चौथे पर कौन। इसके बाद है जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है। पूरे देश की बात हो रही है तो जिला जो है वो ठाणे महाराष्ट्र में है, जिसकी जनसंख्या वन पॉइंट वन करोड़ है। इसके बाद है जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है पूरे देश में? इसका नाम है दिबांग घाटी, जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, जिसकी जनसंख्या सिर्फ 7,940 है, ठीक है। इसके बाद है सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य, जिस राज्य का घनत्व जो है वो जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा है वो कौन सा है? एक तो हो गई जनसंख्या और एक हुआ जनसंख्या घनत्व। आपको हमने बताया कि जनसंख्या घनत्व होता है जिससे मान लीजिए ये एक एरिया है जिसके अंदर में वर्ग किलोमीटर होगा, एक किलोमीटर ये, एक किलोमीटर ये, इसके अंदर अगर सबसे ज़्यादा जो आबादी रहती है ये किस राज्य में रहती है सबसे ज़्यादा एक वर्ग किलोमीटर के हिसाब से, तो यहाँ पर 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर बिहार के अंदर रहते हैं, जो कि सर्वाधिक है। अब तक में सबसे ज़्यादा किसी भी राज्य के अंदर जो है वो सबसे ज़्यादा है, इसलिए आपको याद रखना है कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य बिहार है और न्यूनतम यानी सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य जो है वो अरुणाचल प्रदेश है, जहाँ पर 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। यानी ये यहाँ पर 17 और यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार में 1106, तो आप देख सकते हैं कि कितने का डिफरेंस है। इसके बाद यहाँ पर आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो आंसर होगा दिल्ली, जहां पर 11,320 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर राज्य पूछा गया है इसीलिए बिहार बताया गया है। अगर आपको केंद्र शासित प्रदेश के साथ इसको जोड़ दिया जाए कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व निम्न में से किसका है और ऑप्शन में अगर आपके सामने दिल्ली हो, राज्य ना पूछे, सीधे ऐसे पूछ दे कि केंद्र शासित प्रदेश या राज्य कौन सा है, तो आपको फिर दिल्ली आंसर करना है। और अगर वहाँ पर कुछ भी ना लिखा हो, राज्य लिखा हो, दिल्ली ऑप्शन में ना हो, तो आपको बिहार आंसर करना है, ठीक है। दोनों अगर ऑप्शन में होगा तो ये चीज़ ज़रूर लिखी होगी कि केंद्र शासित प्रदेश या राज्य, ठीक है। तो 11,320 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अब जो है यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन है, क्योंकि सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली हो गया, तो सबसे कम वाला है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जहाँ पर एक वर्ग किलोमीटर के अंदर सिर्फ 46 व्यक्ति रहते हैं। तो आप याद रखेंगे 46 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अगला जो अपडेट है यहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला, ठीक है, ये पूरे देश की बात की गई है, उत्तर पूर्व दिल्ली जो है ये सबसे ज़्यादा है, जो कि सैंतीस हज़ार तीन सौ छियालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। और सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, तो यह दिबांग घाटी जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, जो कि न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला, जिसमें आप यहाँ पर देखेंगे अरुणाचल प्रदेश में एक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं। ये जिला की बात की गई है। इसके बाद है सर्वाधिक लिंगानुपात। लिंगानुपात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा कि लिंगानुपात वाला जो राज्य जिसकी सर्वाधिक लिंगानुपात है वो है केरल। केरल में 1000 पुरुषों पर जो महिलाओं की संख्या है वो एक हज़ार चौरासी है, ठीक है, एक हज़ार चौरासी फीमेल हैं 1000 मेल पर। तो ये रेशियो बहुत अच्छा है और यहाँ पर फीमेल की संख्या ही ज़्यादा है, मेल की कम है। इसके बाद बात करें जो सर्वा न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य है वो कौन सा है, तो वो हरियाणा है, आठ सौ उन्यासी महिलाएं प्रति 1000 पुरुष, ठीक है। तो ये दो चीज़ आपको याद रखनी है। इसके बाद है न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश भी आपको याद रखना है, दमन एवं दीव, जहाँ पर 618 महिलाएं और 1000 पुरुष। तो ये रेशियो कई बार पूछ देता है, छः सौ अट्ठासी बाई ये वन थाउजेंड, इस तरह से आपको छः सौ अठारह बाई वन थाउजेंड याद रखना है। ठीक इसी तरह से सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जो जिला है पूरे देश के अंदर वो माहे है, जो कि पुडुचेरी में आता है, जहाँ पर ग्यारह सौ छिहत्तर महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुष हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको याद रखना है। इसके बाद है न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला, तो ये था सर्वाधिक न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला और ये है लिंगानु न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला जो कि दमन में है, दमन एवं दीव, 533 महिलाएं जो है 1000 पुरुषों पर हैं। इसके बाद हम लोग बात करेंगे साक्षरता पर। सर्वाधिक साक्षरता वाला जो राज्य है वो है केरल, और केरल की साक्षरता आपको पता है, केरल की साक्षरता कितनी है, केरल की साक्षरता यहाँ पर आपको लिखी गई 93.91%, बहुत ही अच्छी परसेंटेज है यहाँ पर। केरल में साक्षरता दर जो है सर्वाधिक है। और न्यूनतम जो राज्य है साक्षरता वाला वो है बिहार। अब बिहार की बात आई है तो आपको यहाँ पर बिहार के बारे में दो तीन चीज़ें आपको बता दें। बिहार में जो साक्षरता दर है वो कितना है, यहाँ पर दिया गया है इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत, जबकि ये गलत है, इस आंकड़े को आप सुधार लीजिए। इकसठ दशमलव आठ ना होकर के तिरसठ दशमलव आठ दो है, ठीक है। आप ये याद रखिएगा बिहार में साक्षरता दर कितनी है, 63.82। आप इसको पीडीएफ में करेक्ट कर लीजिएगा, अपने नोट बनाने में आप इसको जो है वो करेक्ट कर लीजिएगा। और यहीं पर आपको ये याद रखना है कि बिहार में जो सबसे ज़्यादा साक्षरता दर है वो कहाँ पर है, रोहतास ज़िले में है। ये भी आपको याद रखना है क्योंकि बिहार में आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है। तो रोहतास ज़िले में सर्वाधिक साक्षरता दर है जो कि 73.37% है। और इसके अलावा बात करें तो जो पूर्णिया है, पूर्णिया एक जिला है, ये जिला है। अगर आपसे सवाल पूछे कि किस जिले में बिहार में सर्वाधिक साक्षरता दर है तो आंसर होगा रोहतास, जिसका वैल्यू है यहाँ पर 73.37%, ठीक है। और यहाँ पर है पूर्णिया में सबसे कम साक्षरता दर है बिहार के अंदर, जो कि है इक्यावन दशमलव जीरो आठ, इक्यावन पॉइंट जीरो एट परसेंट ये पूर्णिया का है, जो कि बिहार में सबसे कम साक्षरता दर है। ओवरऑल बिहार की साक्षरता दर है 63.82%, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पर बिहार में एक दो चीज़ आपको और देखना है। हमने जनसंख्या के बारे में आपको बताया, बताना भूल गया था कि जो बिहार की जनसंख्या है, बिहार की जनसंख्या कितनी है ये आप नोट कर लीजिएगा। बिहार की जो जनसंख्या है वो, अ, में जनसंख्या के मामले में जो सबसे ऊपर है वो कौन सा जिला है, पटना, आपको याद रखना है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, पटना। उसके बाद अगर बात करें कि सबसे लास्ट, जो कि टोटल यहाँ पर 38 जिले हैं बिहार में, तो थर्टी एट्थ पोजीशन पर जो जिला है उसका नाम क्या है, तो उस जिले का नाम है, यहाँ पर आप याद रखिएगा इस जिले का नाम जो है शेखपुरा, ठीक है, शेखपुरा।
ये दो चीज़ आपको याद रखना है। इसके अलावा आपसे सवाल और भी पूछा जा सकता है कि बिहार में लिंगानुपात क्या है, तो बिहार में लिंगानुपात है 918 प्रति हज़ार पुरुष, ठीक है। एक हज़ार जो है पुरुषों पर 918 महिलाएं यहाँ का लिंगानुपात है। और जो शिशु लिंगानुपात यहाँ पर है जीरो से छः साल के बच्चों का जो लिंगानुपात है यहाँ पर है ये 935, यानी 1000 में कितना 935। तो ये भी आपको याद रखना है। शिशु लिंगानुपात कितना है, शिशु लिंगानुपात है जीरो से छः साल के लिए 935। इसके बाद बात करें कि जनसंख्या घनत्व, तो जनसंख्या घनत्व जो बिहार में है वो आपको याद रखना है कि किस जिले में सबसे ज़्यादा और किस जिले में सबसे कम। तो जनसंख्या घनत्व बिहार में कितना है आपको हमने बताया 1106 जो व्यक्ति है प्रति वर्ग किलोमीटर, ये आपको हमने अभी बताया था, ये है 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है, किलोमीटर। इसके अंदर आपको याद रखना है कि कौन सा जिला है जो सबसे ऊपर है और कौन सा जिला है जो सबसे लास्ट में है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है शिवहर जिला, शिवहर जिला का जो जनसंख्या घनत्व है वो बिहार में सबसे ज़्यादा है, जो कि कितना है 1880, ठीक है, 1880 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ये आपको याद रखना है प्रति वर्ग किलोमीटर। और अगर यहाँ पर बात करें आपको कैमूर की, एक जिला कैमूर है बिहार में, कैमूर में जनसंख्या घनत्व है 488 जो पर्सन है पर वर्ग किलोमीटर, किलोमीटर स्क्वायर, 488 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो ये बिहार के जनसंख्या घनत्व के बारे में भी हो गया। यहाँ पर हमने जन साक्षरता को भी देख लिया, यहाँ पर हमने लिंगानुपात को भी देख लिया, शिशु लिंगानुपात भी देख लिया, और यहाँ पर जनसंख्या भी देख ली कि कौन सा राज्य, कौन सा जिला बिहार में ऊपर है और कौन सा जिला जो है वो सबसे लास्ट में है, ठीक है। महिलाओं का साक्षरता प्रतिशत हमने आपको यहाँ पर बता दिया है, आप उस वैल्यू को याद रखिएगा। जो बिहार में बिहार में पुरुष और महिलाओं का प्रतिशत शायद यहाँ पर हमने नहीं बताया। देखिए बिहार में जो महिलाओं का प्रतिशत है वो कितना है, वो वैल्यू भी आपको याद रखनी चाहिए। बिहार में जो महिलाओं का प्रतिशत है वो है तिरपन दशमलव तीन प्रतिशत और जो पुरुष का प्रतिशत है वो कितना है seventy three point three nine percent. ये साक्षरता दर है, ठीक है। बिहार में महिला और पुरुष की साक्षरता दर जो है परसेंटेज वो ये है। यहाँ पर आपको ये फीमेल का है और यहाँ पर मेल का है। मेल है कितने, यानी पुरुष 73.39% और जो महिला है यह है 53.3%। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और बिहार में आपको हमने बताया कि जो रोहतास में है वो सबसे ज़्यादा साक्षरता है और जो कि 73.37% है। पूर्णिया में इक्यावन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत है। और पूरे भारत के बारे में हमने आपको बता ही दिया है कि जो टोटल पूरे भारत के अंदर पुरुष हैं वो कितने प्रतिशत साक्षर हैं, बेरासी पॉइंट एक चार टोटल है, चौहत्तर दशमलव जीरो चार परसेंट ये भारत की साक्षरता, जिसमें मेल के लिए बिरासी दशमलव एक चार और फीमेल यानी महिला के लिए जो साक्षरता दर है वो पैंसठ दशमलव चार छः परसेंट। इसी के साथ आपको बिहार को भी कंपेयर कर लेना है। मेल के लिए कितनी है तिरपन तिहत्तर दशमलव तीन नौ और फीमेल के लिए कितनी है तिरपन दशमलव तीन प्रतिशत। तो इस तरह से आप डेटा कंपैरिजन करके दोनों को याद रख सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे सर्वाधिक साक्षरता वाला जो सर्वाधिक साक्षरता वाला जो राज्य है वो कौन है, न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य कौन है, ये तो बिहार हो गया। और जो सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन है, वो है लक्षद्वीप, जहाँ पर 92.28% यहाँ की साक्षरता दर है। सर्वाधिक साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश। और न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश है दादर व नागर हवेली, जहाँ पर सतहत्तर दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। जब आपसे पूछा जाएगा कि केंद्र शासित प्रदेश तो आंसर करना है न्यूनतम में दादर व नागर हवेली। जब पूछा जाएगा कि न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य तो आंसर करना है बिहार, ठीक है। अधिकतम साक्षरता वाला राज्य पूछा जाएगा तो आंसर होगा केरल। न्यूनतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश होगा तो आपको आंसर करना ये अधिकतम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश तो आंसर करना है लक्षद्वीप, और वैसे राज्य पूछेगा तो केरल, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है, आपसे सवाल पूछ सकता है सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है। पूरे भारत में सरचीप जिला जो कि मिजोरम में है, जहाँ पर साक्षरता दर है 98.76%। और न्यूनतम साक्षरता पूरे देश में किस जिले में है सबसे कम, तो यह है अलीराजपुर जो कि मध्य प्रदेश में है, जहाँ की साक्षरता दर है सैंतीस दशमलव दो दो प्रतिशत, ठीक है। अगला आंकड़ा यहाँ पर साक्षरता दर को ही लेकर है, जो कि केरल में कितना है। यहाँ पर ये पांच ऐसे राज्य हैं जिनका साक्षरता दर आपको याद रखना है। सबसे पहले नंबर पर केरल है जो कि 93.91%, दूसरे नंबर पर मिजोरम है जो कि 91.3%, तीसरे नंबर पर त्रिपुरा है जो कि है अठासी दशमलव सात प्रतिशत, इसके बाद है गोवा, गोवा का है सतासी दशमलव दो परसेंट और हिमाचल प्रदेश है पाँचवें नंबर पर जो कि बिरासी दशमलव आठ प्रतिशत है। ये टॉप फाइव ऐसे राज्य हैं जिनका नाम आपको याद रखना है और परसेंटेज भी आपको याद रखना है, क्योंकि आपसे सवाल पूछ सकता है, कई बार पूछ देगा ये चार राज्य दे देंगे और कहा जाएगा कि इसको जनसंख्या के साक्षरता दर 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर में क्रमानुसार सजाइए, तो नंबर वन पर कौन होगा, सबसे पहले जिसकी ज़्यादा जनसंख्या है वो उस तरह से सजाने को अगर कहेगा तो नंबर वन ये है, नंबर टू ये है, थ्री ये है और फोर ये है। तो ये आपको याद होना चाहिए, टॉप फाइव राज्यों के नाम आपको याद होने चाहिए। ठीक इसी तरह से लिंगानुपात में बात करें तो लिंगानुपात में जो राज्य है और यहाँ पर महिला पुरुष का जो अनुपात है वो इस तरह से है। कई बार एग्जाम में अनुपात पूछ देता है, ठीक है, जो अगर ये कटने वाला होता है तो इसको काट करके आपको रेशियो दे दिया जाएगा। जैसे केरल में लिंगानुपात कितना है एक हज़ार चौरासी और पुरुष यहाँ पर हैं एक हज़ार, तो आप इसको जैसे हो सकता है कि एग्जाम में जो है इस तरह से रेशियो दे दे, तो आप इसको डिवाइड करके जितना मिनिमम वैल्यू बन सकता है उस वैल्यू में उसको डिवाइड करके अब बनाएंगे और वही आंसर में रेशियो में कई बार देता है। जैसे मान लीजिए नौ इस टू थ्री है तो आपको इस तरह से रेशियो दे दिया जाएगा, तो वो भी ध्यान रखना है आपको। तमिलनाडु में यहाँ पर इस तरह से आपको याद रखना है नौ सौ छियानवे प्रति एक हज़ार पुरुष, आंध्र प्रदेश में नौ सौ तिरानवे महिलाएं एक हज़ार पुरुषों पर, मणिपुर में नौ सौ बानवे महिलाएं एक हज़ार पुरुषों पर और छत्तीसगढ़ में नौ सौ इक्यानवे महिलाएं हैं एक हज़ार पुरुष पर।
नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, जनगणना की दृष्टि से सर्वाधिक घनत्व वाले कुछ राज्य हैं, जो कि आपको यहाँ पर पांच राज्य हैं, वो आपको याद रखना है। पहले नंबर पर है जनसंख्या की दृष्टि से जो घनत्व, सबसे ज़्यादा घनत्व जिसका है, यानी डेंसिटी, जो हमने आपको बताया कि एक वर्ग किलोमीटर के अंदर जो सबसे ज़्यादा संख्या किसी राज्य की है तो वो है बिहार की, जो कि है 1106 वर्ग प्रति वर्ग किलोमीटर। और इसके अलावा यहाँ पर पश्चिम बंगाल जो है वो दूसरे नंबर पर है, 1028 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और तीसरे नंबर पर केरल है, जिसकी जनसंख्या घनत्व है 860 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। चौथे नंबर पर है उत्तर प्रदेश, जिसकी जनसंख्या घनत्व यहाँ पर है आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। हालांकि जनसंख्या इसकी सबसे ज़्यादा है, लेकिन घनत्व के नंबर पर यह चौथे नंबर पर है, ठीक है। और जो यहाँ पर पांचवा है वो है हरियाणा। तो इन पांच राज्यों को आप याद रखेंगे, क्योंकि मिलान कर ये सीरियल्स को सजाने के लिए कई बार आपको दे देगा, जैसे कि आपके सामने दे दिया जाए बिहार, ठीक है, केरल, उसके बाद दे दे हरियाणा, ठीक है, उसके बाद आपके सामने दे दे यहाँ पर उत्तर प्रदेश। इन राज्यों में से बता दे आपको, कह दे कि आप जो है इसको जनसंख्या घनत्व के अनुसार जो सबसे ज़्यादा है उसको पहले और जो सबसे कम है उसको बाद में सजा कर दिखाइए। तो फिर ऑप्शंस आपके सामने उसी तरह से होंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रखना होगा बिहार को, क्योंकि नंबर वन पर इसमें आपको मिलेगा। इसके बाद आपको यहाँ पर केरल दिया गया है और फिर हरियाणा दिया गया, तो आपको दो नंबर पर केरल को रखना होगा। तीन नंबर पर आपको जो है वो हरियाणा को रखना होगा, ये आ, तीन नंबर को नहीं, तीन नंबर को यूपी पे रखना होगा, चार नंबर को हरियाणा पे रखना होगा, क्योंकि इन चार राज्यों में ही आपको उस जनसंख्या घनत्व के क्रम के अनुसार इसको राज्यों को सजाना है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके सामने आ सकते हैं। हरियाणा का यहाँ पर पाँच सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, पाँच सौ तिहत्तर प्रति वर्ग किलोमीटर। अगला यहाँ पर है जनसंख्या जनगणना की दृष्टि से पांच बड़े राज्य, जो जनसंख्या की दृष्टि से पांच बड़े राज्य हैं वो यहाँ पर जनगणना नहीं जनसंख्या होगा। जनसंख्या की दृष्टि से पांच बड़े राज्य जो हैं वो कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है उत्तर प्रदेश, जिसकी जनसंख्या आप यहाँ देख रहे हैं, ठीक है। महाराष्ट्र है दूसरे नंबर पर और इसकी भी जनसंख्या की वैल्यू यहाँ पर है। तीसरे नंबर पर बिहार आता है, चौथे नंबर पर पश्चिम बंगाल और पांचवें नंबर पर आंध्र प्रदेश। तो इन पांच राज्यों को आपको याद रखना है जनसंख्या की दृष्टि से भी, और यहाँ जो हमने अभी बताया था कि ये जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक घनत्व वाले राज्य, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। इन दोनों चीज़ों को आप याद रखेंगे। अब यहाँ पर है सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाले राज्य, यानी पिछले 10 सालों में 2001 से जो जनगणना 2001 वाली जनगणना थी वहाँ से लेकर के 2011 तक इन 10 सालों में जो वृद्धि हुई है वो किस राज्य में कितनी हुई है। तो सबसे ज़्यादा मेघालय में हुई है जनसंख्या वृद्धि 10 सालों के अंदर में, ये 27.9% की हुई है। यानी 100 व्यक्ति अगर 2001 में था, ठीक है, मेघालय के अंदर, तो 2011 में वो जनसंख्या एक सौ सत्ताईस दशमलव नौ इस तरह से आप मानेंगे, ठीक है। इसी तरह से दूसरे नंबर पर अरुणाचल प्रदेश है, जहाँ की जनसंख्या जो 10 साल में यानी 10 की वृद्धि यहाँ पर 26% रही। तीसरे नंबर पर बिहार है, जहाँ पर 25.4% वृद्धि रही, दशकीय वृद्धि। उसके बाद यहाँ पर चौ-, चौथे नंबर पर जम्मू कश्मीर है। जम्मू कश्मीर अब यूटी हो गया है, तो इसको राज्य ना समझ करके आप यूटी में इसको याद रखिएगा। और इसके बाद यहाँ पाँचवें नंबर पर झारखंड है, जिसकी जनसंख्या जो दशकीय वृद्धि है वो 22.4 है, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने जनगणना 2011 के अनुसार साक्षरता दर देखी, कई राज्यों की हमने जो साक्षरता प्रतिशत देखा, लिंगानुपात देखा, शिशु लिंगानुपात देखा और जनसंख्या घनत्व के अनुसार राज्यों के क्रम देखे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you so much. आप सभी लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।